तो पहला ऑप्शन है एक संख्यात्मक वर्ण, दूसरा ऑप्शन है अधिकतम एक बिंदु वर्ण, तीसरा ऑप्शन है कम से कम एक ऊपर केस का अक्षर, और डी ऑप्शन एक और केवल एक एट द रेट वर्ण। तो इसका आंसर होगा डी नंबर। ईमेल आईडी में एट द रेट चिन्ह का प्रयोग ईमेल सर्विस प्रोवाइडर नाम दर्शाने के लिए किया जाता है। ईमेल आईडी के दो भाग होते हैं। दूसरा नंबर है हु इन्वेंटेड ईमेल, ईमेल का आविष्कार किसने किया? ए ऑप्शन में है Tim Burns Tim Berners Lee, B option है जेम्स गॉसलिंग, सी ऑप्शन है विंटन सर्फ, डी ऑप्शन है वी ए शिवा अय्यादुराई। तो इसका आंसर होगा डी नंबर। ईमेल की खोज मूल रूप से अमेरिका में रहने वाले भारतीय शिवा अय्यादुराई ने किया था। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, मेमोरी क्षमता के माप से संबंधित नहीं है। तो पहला ऑप्शन है जीबी, दूसरा है टीबी, तीसरा है एचबी, चौथा है जेडबी। तो इसका आंसर होगा सी नंबर। मेमोरी की क्षमता को बाइट में मापा जाता है, जैसे K B, G B, T B, M B, Z B आदि हैं, जबकि एच बी मेमोरी क्षमता की माप से संबंधित नहीं है। चौथा नंबर क्वेश्चन है, operating system is a type of. Operating system एक प्रकार है। इसका पहला ऑप्शन है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, दूसरा है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, तीसरा है सिस्टम सॉफ्टवेयर, चौथा है हार्डवेयर। तो इसका आंसर होगा सी नंबर। ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है जो सिस्टम के अंदर सभी एक्टिविटी को मैनेज करता है, इसलिए इसे मैनेजर भी कहते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका आंसर होगा सी नंबर, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना वर्ष 1975 में की गई थी। छठा नंबर छठा नंबर में रैम वोलाटाइल या या अस्थायी मेमोरी है क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन में इसे रीड और राइट दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है। बी ऑप्शन में इसमें किसी भी लोकेशन को सीधे पढ़ा जा सकता है। सी ऑप्शन में इसमें डाटा बनाए रखने के लिए लगातार पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है। और डी ऑप्शन में इसमें लगातार पावर सप्लाई की ज़रूरत नहीं होती है। तो इसका आंसर होगा सी नंबर। रैम एक अस्थायी मेमोरी है, मतलब वोलाटाइल है, जो कंप्यूटर ऑन रहने पर डाटा रखती है तथा पावर सप्लाई ऑफ होते ही इसका डाटा नष्ट हो जाता है। रैम भंडारण क्षमता के आधार पर कई साइज में उपलब्ध हैं, जैसे पाँच सौ बारह एम बी, एक जी बी, दो जी बी आदि। या कार्य के आधार पर दो प्रकार की होती है, स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम। सातवां नंबर क्वेश्चन है, सातवां नंबर में है, आधुनिक प्रिंटर की गति को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो अक्षर प्रति मिनट मतलब सीपीएम, पंक्ति प्रति मिनट आईपीएम, पृष्ठ प्रति मिनट पीपीएम, शब्द प्रति मिनट डब्ल्यूपीएम ना। तो इसका आंसर होगा आधुनिक प्रिंटर की गति को मापने के लिए अक्षर प्रति मिनट, कैरेक्टर पर मिनट मतलब सीपीएम इकाई का प्रयोग किया जाता है। आठवां नंबर में है लाइट पेन क्या है? माइक्रो, इसका ऑप्शन है micro tip pen, input device, अंधेरे में लिखने के लिए पेन, भार रहित पेन। तो इसका आंसर होगा बी नंबर, लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस है। इस डिवाइस का उपयोग कर हम काफ़ी सटीकता से टच स्क्रीन पर निशान अंकित कर सकते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन है आईबीएम का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन में दिया हुआ है Indian business machine, international business machine, Italian business machine और इंटीग्रल बिजनेस मशीन। तो इसका आंसर होगा आईबीएम का पूरा नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है। आईबीएम कंप्यूटर निर्माण करने वाली एक अमेरिकन कंपनी है। पर्सनल कंप्यूटर निर्माण में इसका सर्वाधिक रोल है। दसवां नंबर क्वेश्चन है, पद पीसी का अर्थ है, मतलब पीसी मतलब क्या है, इसका पूरा नाम पूछ रहा है। पहला ऑप्शन है प्राइवेट कंप्यूटर, दूसरा है पर्सनल कंप्यूटर, तीसरा है प्रोफेशनल कंप्यूटर, चौथा नंबर में दिया हुआ है पर्सनल कैलकुलेटर। तो पीसी का पूरा नाम होगा पर्सनल कंप्यूटर, को डेस्कटॉप कंप्यूटर भी कहते हैं। पीसी एक प्रकार के माइक्रो कंप्यूटर है। ग्यारह नंबर है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन में टास्क बार डिफ़ॉल्ट रूप से डेस्कटॉप के खाली स्थान भाग पर स्थित होता है। तो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दाईं ओर, शीर्ष, बाईं ओर और तल मतलब बॉटम। तो इसका आंसर होगा D number, task bar default रूप से कंप्यूटर के डेस्कटॉप के तल बॉटम में स्थित होता है, जिसे टॉप लेफ्ट राइट में भी बदला जा सकता है। बारह नंबर क्वेश्चन है which of the following is not a power option. इनमें से कौन सा पावर विकल्प नहीं है? तो है शट डाउन है, स्लीप है, हाइबरनेट है, लॉग आउट है। तो इसका आंसर होगा डी नंबर। लॉग आउट का अर्थ इंड एक्सेस सिस्टम होता है, इसको दूसरे शब्दों में साइन ऑफ भी कहते हैं या पावर ऑप्शन का विकल्प नहीं है। तेरह नंबर है which of the following are the products of M S Office suite. निम्नलिखित में से कौन एम एस ऑफिस के प्रोडक्ट हैं? तो वर्ड है, ओरेकल है, एक्सेस है। इसका ऑप्शन दिया है केवल एक और दो, केवल एक और तीन, दो और तीन, केवल दो और थर्ड। तो इसका आंसर होगा डी नंबर, वर्ड और एक्सेस या दोनों एम एस ऑफिस सूट के प्रोडक्ट है, ओरेकल नहीं है। चौदह नंबर है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी चयनित टेक्स्ट की संपूर्ण फॉर्मेटिंग हटाने के लिए किन कीज का उपयोग किया जाता है। इसका ऑप्शन में दिया है control plus shift plus space bar, control plus shift plus F three, control plus space bar, control plus space bar. इसका आंसर होगा D number, Microsoft Word document में किसी चयनित टेक्स्ट की संपूर्ण फॉर्मेटिंग हटाने के लिए कंट्रोल प्लस स्पेस बार का प्रयोग करते हैं। पंद्रह नंबर है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में उपलब्ध वर्कशीट की अधिकतम संख्या क्या है? पहला है नो लिमिट, दूसरा आठ, तीसरा अट्ठाईस, चौथा अड़तालीस। तो माइक्रोसॉफ्ट, इसका आंसर होगा ए नंबर, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसी वर्कबुक में वर्कशीट की संख्या का कोई सीमा नहीं है, आपके हार्ड डिस्क में स्पेस पर निर्भर करता है।
सोलह नंबर है वाईफाई स्टैंड्स फॉर, वाईफाई का फुल फॉर्म पूछ रहा है तो wireless fidelity, wire wired fidelity, wireless field, wireless finite finity. तो इसका आंसर होगा A number. WiFi wireless fidelity का संक्षिप्त रूप है या एक वायरलेस तकनीकी तकनीक मानक है जिनका उपयोग वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क तैयार करने में किया जाता है। इसके द्वारा सम कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन इत्यादि उपकरणों को आपस में इंटरनेट से जोड़ा जाता है। सत्रह नंबर में है सफारी इजी, मतलब सफारी एक है। ऑप्शन दिया हुआ है transport layer protocol, application layer protocol, web search engine, web browser. तो इसका आंसर होगा D number. Safari Apple company का वेब ब्राउज़र है। एप्पल ने हाल ही में सफारी का एक नया संस्करण सफारी फोर लॉन्च किया है। इस ब्राउज़र में नया नाइट्रो इंजन लगाया गया है। एप्पल के अनुसार यह ब्राउज़र सबसे तेज है। आठवां नंबर में फायरफॉक्स वेब ब्राउज़र किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो कंपनी का नाम दिया हुआ है एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, मोजिला कॉरपोरेशन और गूगल। तो इसका आंसर होगा सी नंबर। फायरफॉक्स एक वेब ब्राउज़र है जो मोजिला कॉरपोरेशन द्वारा विकसित किया गया है। फिर उन्नीस नंबर में माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट एक है स्प्रेडशीट प्रोग्राम, डेटाबेस प्रोग्राम, शब्द प्रसंस्करण प्रोग्राम, प्रस्तुति प्रोग्राम। इसका आंसर डी होगा। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है जो सूचनाओं को स्लाइड फॉर्मेट में मल्टीमीडिया के मीडिया के विशेषताओं पर एक कार्य करके सूचनाओं को प्रस्तुत करता है। लास्ट क्वेश्चन है आईसीटी का तात्पर्य है तो information and computer technology, information and communication technology, information code techniques, integrated circuit technology. तो इसका आंसर होगा बी नंबर। आईसीटी का तात्पर्य इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से है। धन्यवाद।